So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC की, साथ ही ADANI को भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लेना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो NHPC लिमिटेड में आज हमें अच्छे रिटर्न देखने को मिले हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से स्टॉक ने मोमेंटम आज बताया। वही अगर देखें मॉर्निंग में स्टॉक ने काफ़ी अच्छे हाई भी लगाए। आज अगर आप देखोगे तो ये 74.40 रुपीज़ तक का हाई इसने आज लगाया, 70 का लो भी था और स्टॉक ने बिल्कुल एक अच्छी बढ़त बताई भी। और उसके बाद स्टॉक में अगर देखें तो यहाँ पर हाई लगाने के बाद गिरावट नजर आई। स्टॉक में यहाँ पर गिरते गिरते ये जो शेयर है काफ़ी हद तक डाउन साइड की ओर भी आता गया। बट वही अगर देखें डाउन साइड की ओर आने के बाद स्टॉक ने फिर बाद में एक रिकवरी बताई, लगभग एक रुपये पंद्रह पैसे शेयर बढ़ गया। और एट द एंड स्टॉक ने यहाँ पर 73.25 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग दी है। 90 पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमें रिटर्न देखने को मिलते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर भी आपको फोकस करना चाहिए। वही अगर हम बात कर लें तो पिछले पाँच दिनों के अंदर अंदर ये जो शेयर है तो यहाँ पे तीन रुपये नब्बे पैसे बढ़ चुका है, ठीक है। एक महीने में स्टॉक सात रुपये पचपन पैसे बढ़ चुका है और यहाँ पर अगर देखा जाए छः महीने में सत्ताईस रुपये और एक साल में इकतीस रुपये। तो रिटर्न जो हमें देखने को मिल रहे हैं वो बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पर देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक ऊपर की ओर के मोमेंटम यहाँ पर बता रहा है। और जैसा मैंने बताया आपको कि आठ रुपये हर शेयर पे अगर आप मिल सकते हैं, हाँ बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर CLSA का मानना है कि ये जो शेयर है सीधा एटी वन रुपीज़ तक का जो लेवल है वो ईजी तरीके से अचीव कर सकता है। एटी वन रुपीज़ तक अगर जाता है और सेवेंटी के अराउंड की भी आपकी बाइंग होंगी या सेवेंटी थ्री के अराउंड की बाइंग होगी बाइंग होंगी तो आपको कहीं ना कहीं आठ से दस रुपये तो मिल ही रहे हैं एक शेयर के ऊपर। तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस रखना है। तो बिल्कुल यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो। साथ ही क्या हमें NHPC में डिविडेंड मिलेगा, तो इसका आंसर है यस। हाँ बिल्कुल, आपको अगर देखें तो फरवरी के महीने में हाईली चांसेस है कि डिविडेंड मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि कंपनी अगर देखें इसकी डिविडेंड हिस्ट्री को अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक चीज़ समझ में आती है कि कंपनी यहाँ पर एक पैटर्न के साथ डिविडेंड देती आई है, ठीक है। प्रीवियस ईयर की अगर बात कर लें, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की अगर हम बात करें तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी की ओर से डिविडेंड दिया गया था। वो डिविडेंड दो बार डिविडेंड दिए गए थे।
2023 में एक डिविडेंड यहाँ पर फरवरी में दिया गया और दूसरे डिविडेंड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगस्त में दिया गया। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें हम फिर से 2022 में आ जाते हैं। 2022 में भी अगस्त और फरवरी यहाँ पर डिविडेंड मिला है। 2022 के फरवरी में डिविडेंड मिला है। 2021 की बात कर ले तो फरवरी में डिविडेंड मिलता है। 2020 के फरवरी में डिविडेंड मिला, 2019, 2018, 2017, 16 और बात करें अगर 2015 की तो जनवरी और फरवरी स्टार्टिंग के दो महीने के अंदर अंदर कंपनी की ओर से डिविडेंड दिया जाता है। तो यहाँ पर इसकी डिविडेंड हिस्ट्री को देखकर ये लग रहा है कि इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स जल्दी यहाँ पर रिलीज़ हो गए। क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट्स हैं वो भी जल्दी अनाउंस होने वाले हैं, तो इसके ऊपर भी आपको फोकस रखना है। तो यहाँ पर इजी रिटर्न आपको मिल सकता है, स्टॉक में इजी रिटर्न आपको देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखो तो जो ये शेयर है यहाँ पर स्टॉक की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर ये डिविडेंड के मामले में तो कंसिस्टेंट है ही है, बट वही अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी तगड़ा हमें नज़र आता है। वॉल्यूम भी अगर देखा जाए तो यहाँ पर तगड़ा नज़र आता है हमें वॉल्यूम। यहाँ पर अगर आप देखो तो छः करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिलता है। छः करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हमें नज़र आ रही है। और वही बात करें अगर एस्टरडे की, तो एस्टरडे भी यहाँ पर पाँच करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था। बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे तो पाँच करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें एस्टरडे देखने को मिला। बिल्कुल वॉल्यूम की बात कर लें तो हाई वॉल्यूम यहाँ पर शेयर में नज़र आते हैं, ठीक है। बारी आती है कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी यहाँ पर शानदार है, जिसमें 67% लोगों की ओर से स्टॉक में यहाँ पर बाय करने के लिए कहा कहा जा रहा है। और वही अगर देखा जाए थर्टी थ्री परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में होल्ड करने के लिए कहा जा रहा है। तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना है। हंड्रेड परसेंट लोग जो है स्टॉक में पॉजिटिव है, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं। इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं काफ़ी हद तक आपको पॉजिटिव यहाँ पर लेनी है, और क्योंकि यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी पॉजिटिव ही यहाँ पर हमें नज़र आ रहे हैं, तो इसको लेकर भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। तो यहाँ पर हमने लेवल्स के बारे में तो काफ़ी कुछ बातें कर ली, इसके वॉल्यूम को हमने यहाँ पर देख लिया। और वही अगर हम देखें तो यहाँ पर शेयर में जो NHPC के लेवल है, लेवल भी काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं। लेवल्स की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कल जो लेवल हमने डिस्कस किए थे उन लेवल उन लेवल के हिसाब से यहाँ पर स्टॉक ने हमारे टारगेट इजी अचीव यहाँ पर कराए हैं। यहाँ पे अगर आप देखो, मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था कि स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर बन रहा है।
हमने ये चीज़ पहले ही क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बन रहा है और सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट अगर मिल जाता है तो स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम आएगा, शानदार रैली हमें देखने को मिलेगी। एग्जैक्टली आप देख सकते हो। ऊपर से स्ट्रेट लाइन का रिजेक्शन था तो मैंने एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में अगर ये लेवल ब्रेक होता है अच्छे रिटर्न आएंगे। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में तो गैप डाउन आया, बिल्कुल आप देखो, बट गैप को सडन इसने फील कर दिया, सडन गैप यहाँ पर फील हुआ, सस्टेन किया, सस्टेन करने के बाद अच्छे हाई लगा, 74 के अराउंड तक का हाई लगा, फिर उसके बाद नीचे आता गया आता गया, फिर यहाँ से एक बढ़ा, क्योंकि मार्केट भी आज अगर आप देखोगे काफ़ी डाउन नजर आया है, इसी वजह से इन स्टॉक्स में भी गिरावट रही। बट आप यहाँ पर अगर देखो इस लेवल को ब्रेक होने का आपको वेट करना है कल के दिन। कल अगर ये लेवल ब्रेक हो गया तो यहाँ से स्टॉक में और भी बड़े मोमेंटम अचीव हो जाएंगे, यहाँ से और एक बड़ी तेजी यहाँ पर आएगी। और ऑलरेडी ये स्टॉक अगर देखें इस पर्टिकुलर लेवल के अराउंड सस्टेन सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि डाउन साइड की ओर से ये वाला जो लेवल है, मैं यहाँ से एक बार और फिर बना देता हूँ। तो यहाँ से अगर आप इस लेवल को देखोगे तो यहाँ से आप क्लियर हो जाओगे कि यहाँ पे एक बड़ी बढ़त के लिए स्टॉक रेडी है, एक बड़ी बढ़त यहाँ से आ सकती है। आप देखोगे कंटिन्यूसली स्टॉक ने इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लिया, आज भी यही से रिवर्सल आया, यहाँ पर भी सपोर्ट है। ऊपर से अगर रिजेक्शन है तो एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल आप इसे कह सकते हो, एसेंडल टाइप ट्रायंगल आप इसे कंसीडर कर सकते हो। और वही अगर आप देखो तो स्टॉक में इसी के हिसाब से आप देखोगे तो यहाँ से तो ये शेयर ऊपर जा रहा है और ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से और बड़े मोमेंटम देखने को हमें मिल सकते हैं। यहाँ से और एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है, इस चीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान रखना। और 75 से लेके 81 रुपीज़ तक के टारगेट दिए जा रहे हैं बड़े बड़े फर्म्स की ओर से, तो ये टारगेट भी यहाँ पर ईजी तरीके से अचीव हो सकते हैं, तो इस चीज़ के ऊपर भी फोकस करो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बारी आती है यहाँ पर ADANI की। तो ADANI ग्रुप ने एक बड़ा प्रोजेक्ट, एक बड़ी डील यहाँ पर साइन की है। और डील की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर अगर आप देखो तो 12,400 करोड़ के अराउंड तक की ये डील साइन हुई है और बिल्कुल एक बड़ा एग्रीमेंट है। वही अगर आप देखोगे तो यहाँ पर the the agreement were sign at the World Economic Forum at Davos in the presence of chairman Gautam ADANI and CM Revanth Reddy. तो यहाँ पर अगर देखें एक बड़ी डील साइन हुई है, यहाँ पर एक बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तेलंगाना में, सीएम के सामने ये डील साइन हुई इकोनॉमिक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के, तो एक बड़ी चीज़ है, 12,400 करोड़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट कंपनी करने जा रही है। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस भी कर लेना। साथ ही आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.